नमस्कार, आप देख रहे हैं जनभावना टाइम्स, आपके साथ मैं हूं अंकिता। बिहार के पटना में एक बड़ा हादसा हो गया है। पटना के Mahavir Tola गंगा नदी घाट पर यात्रियों से भरी नाव पलट गई है। खबरों के मुताबिक नाव में 15 लोग सवार थे, जिनमें से 7 लोग लापता हैं। इनमें से 7 लोग किसी तरह तैरकर बाहर आ गए हैं। मौके पर पहुंची पुलिस ने स्थानीय लोगों की मदद से नाव में सवार लोगों की खोजबीन शुरू कर दी है। नाव के डूबने के बाद मौके पर हड़कंप मच गया। जैसे तैसे लोगों को नदी से बाहर निकाला गया, लेकिन अभी भी 7 लोग लापता बताए जा रहे हैं। सभी लापता लोग ब्रह्मचारी पोखरा के बताए जा रहे हैं। बताया जा रहा है कि नाव में सवार सभी लोग मजदूर थे जो मवेशी का चारा लेकर लौट रहे थे। घटनास्थल पर पुलिस के आला अधिकारी भी मौजूद हैं, तो वहीं rescue operation के लिए एनडीआरएफ की टीमें भी मौके पर पहुंच चुकी हैं। इससे पहले भी पटना के दीघा से सटे सोनपुर में बालू नदी में नाव डूबने से 13 लोग नदी में समा गए थे, जिनमें से 8 लोगों ने तैरकर अपनी जान बचा ली थी। बहरहाल इस खबर पर आपकी क्या राय है जरूर बताइए। जुड़े रहिए जनभावना टाइम्स के साथ। नमस्कार।